hello students, आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं आप लोग जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे और प्रसन्न होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम लोग NCERT class 9th exercise 2.4 का क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करेंगे। फैक्टराइजेशन से फैक्टराइज करना है हमें। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा इस तरह से है, x cube minus two x square minus x plus two. इसका हमें फैक्टराइज करना। अभी हम लोग इसके पहले क्वेश्चन नंबर 4 में सॉल्व किए थे एक्स स्क्वायर करके, मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फैक्टराइज किया था मैंने। अब हम लोग क्यूबिक इक्वेशन, मतलब जिसकी पावर सबसे बड़ी 3 है, तो जब सबसे बड़ी पावर 3 होती है तो उसके 3 फैक्टर्स होंगे और 3 जीरोज़ भी होते हैं। मतलब मेरा x के पावर क्यूब जो लिखा है 3 लिखा है, इसकी सबसे बड़ी पावर 3 है, तो इसके 3 फैक्टर्स होंगे। तो इसको आज हम लोग सीखेंगे कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम इसको पी एक्स की इक्वल मान लेते हैं। पी एक्स इक्वल टू हमारा लिख लेंगे two x square minus x plus two. अब हम इसको बाई ट्रायल मेथड से देखेंगे, इसका इस इक्वेशन का कांस्टेंट टर्म हमारा 2 है, तो 2 के फैक्टर क्या हो सकते हैं, 1 हो सकता है और 2 हो सकता है, और ये plus minus one plus minus two के रूप में हो सकता है। तो कहने मतलब है कि हम इसको ये करेंगे, इसको हम बाई ट्रायल मेथड से पहले लिखेंगे, बाई ट्रायल मेथड। ऐसे ही आपको एग्जैक्ट लिखना भी है, <clears throat> सॉरी। देखिए, तो हम सबसे पहले x इक्वल टू मान लेते हैं, माइनस वन मान रहा हूँ। क्या मान रहा हूँ, x equal to minus one यदि मान लेता हूँ, तो यहाँ पर पी एक्स जो ये polynomial जो हमारा है, polynomial नहीं है मतलब ये polynomial जो हमारा है, इसको हम क्या करेंगे, यहाँ एक्स क्यूब भी था, सॉरी एक चीज़ छूट गया, एक्स क्यूब माइनस करके x cube minus two x square minus x plus two, मतलब एज इट इसी इक्वेशन को उतारना था। तो x की इक्वल टू हम पी एक्स में x की जगह पर हम 1 पुट करते हैं, और यदि ये हमारा जीरो हो जाता है तो x इक्वल टू वन जो हमारा इसका एक इक्वेशन है, 1 इधर आएगा तो x प्लस वन हो इसका फैक्टर होगा रिमाइंडर थ्योरम से, जिसको मैं पिछले क्वेश्चन में सॉल्व किया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पी एक्स मतलब x की जगह पर माइनस वन रख के हम चेक करते हैं, तो x क्यूब है तो माइनस वन का cube minus two x square है तो टू इंटू माइनस वन का स्क्वायर, फिर माइनस एक्स है, फिर माइनस वन प्लस टू, ऐसे हम कर दिए। अब इसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ माइनस वन का क्यूब क्या होता है, minus one into minus one minus one into minus one into minus one, तो माइनस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई प्लस वन हुआ, प्लस वन को माइनस वन से किए तो क्या आ गया, माइनस वन आ गया, मतलब माइनस वन का क्यूब क्या हुआ, माइनस वन। इसको हम माइनस वन लिख देते हैं।
माइनस वन का square minus one into minus one plus one हो जाएगा और प्लस वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू होगा। इसी तरह से माइनस वन को माइनस वन से मल्टी माइनस को माइनस से करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा और ये प्लस टू है। तो हम यहाँ देख रहे हैं प्लस टू ये माइनस टू ये दोनों कट जाएगा, ये माइनस वन ये प्लस वन ये भी कट जाएगा, तो फाइनली हमको क्या मिला, जीरो मिला। तो जब जीरो मिल गया तो इसको हम कह सकते हैं कि x बराबर वन जो है, x equal to minus one जो माने थे, इसको पुट करने से हमारा क्या हो रहा है, ये जीरो हो रहा है। तो इसको हम लिख सकते हैं we can say that x is equal to minus one, x plus one is the is the factor of is the factor of ये हमारा polynomial, इसी polynomial का ये फैक्टर है, मतलब कह सकते हैं x cube minus two x square minus x plus two, मतलब x प्लस वन ने x equal to minus one इसमें हमने पुट कर दिया इसी polynomial में, तो हमारा क्या आ जाता है, जीरो आ गया। इससे प्रूव्ड होता है कि x plus one, x minus one को माइनस वन इस तरफ लाएंगे तो प्लस वन हो जाएगा, तो x प्लस वन जो है ये फैक्टर है x cube minus two x square minus x plus two का। तो जब ये फैक्टर है तो इसको हम क्या करेंगे, x माइनस वन से इसको हम डिवाइड करेंगे तो ये जीरो, मतलब इसका रिमाइंडर जीरो बचेगा, तो पक्का है। तो इसको हम क्या करेंगे, x प्लस वन से इसको हम डिवाइड करते हैं, x cube minus two x square minus x और प्लस टू में इसको हम डिवाइड करते हैं। तो x का टेबल हम कितनी बार पढ़ें कि x क्यूब हो जाए, तो मतलब x वन के पावर वन है और x के पावर और हम किससे इसको मल्टीप्लाई कर दें, x पावर थ्री हो जाए, तो x पावर टू से करेंगे, x पावर टू को x पावर वन से मल्टीप्लाई करिए तो x पावर थ्री हो गया। फिर x पावर टू को फिर प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही रह जाए, एक्स स्क्वायर को वन से करेंगे तो प्लस एक्स स्क्वायर होगा। इसको हम ऐसे लाइन खींचेंगे। अब यहाँ देखेंगे जो ये दिख रहा है नीचे वाला जो आपको दिखा है प्लस एक्स क्यूब है, ये प्लस एक्स स्क्वायर है, इसको हम क्या करेंगे, इसके सारे सिंबल को चेंज करेंगे तो प्लस में ही माइनस हो जाएगा, ये प्लस ये भी माइनस हो जाएगा, ये दोनों कट गए क्योंकि ये प्लस एक्स स्क्वायर है माइनस एक्स, ये प्लस एक्स क्यूब है माइनस एक्स क्यूब है, तो दोनों कैंसिल हो गया। ये माइनस टू एक्स स्क्वायर है और ये माइनस एक्स स्क्वायर, तो कुल मिलाकर ये माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि दोनों माइनस, ये minus two x square minus one x square दोनों मिलाकर माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो गया। और इसको ऐसे एज it लिख लेते हैं माइनस एक्स प्लस टू। अब हम क्या करेंगे, एक्स का टेबल हम कितनी बार पढ़ेंगे कि माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो, तो पहली बात तो माइनस थ्री हम लिख लेंगे और एक्स को हम एक्स से ही मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा एक्स स्क्वायर होता है, इसलिए एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री एक्स को हम एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर होता है, और माइनस थ्री एक्स को फिर हम प्लस वन से करते हैं तो हमारा plus three sorry minus three x को हम प्लस से करते हैं तो ये माइनस होगा, माइनस थ्री एक्स हो जाएगा हमारा।
फिर ऐसे हम करेंगे जैसे पिछले बार किए थे, ये माइनस है तो ये प्लस होगा, ये आपका माइनस है तो ये भी प्लस हो जाएगा। अब इसको हम देखेंगे, घटा लेते हैं, ये हमारा कट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा क्योंकि माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, अब ये प्लस थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, ये माइनस एक्स है और ये प्लस थ्री एक्स है तो जुड़ करके हमारा टू एक्स हो जाएगा और प्लस टू। इस तरह से अब हम x का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे कि टू एक्स आएगा तो x का टेबल हम टू बार पढ़ेंगे, x कर देंगे यहाँ तो x स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन हमें टू से ही मल्टीप्लाई, टू से x में करिए तो टू एक्स होता है और टू से फिर प्लस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस टू होगा। इस तरह से इसका भी निशान माइनस होगा, ये भी माइनस हो जाएगा, ये प्लस टू एक्स और ये माइनस टू एक्स सॉल्व करेंगे कट जाएगा, और ये प्लस ये माइनस ये भी कट जाएगा, तो कुल मिलाकर ये हमारा जीरो हो गया, मतलब रिमाइंडर जीरो हो गया। तो अब हमको ये मिल गया। तो इस तरह से इसको हम कह सकते हैं <clears throat> कि जो हमारा polynomial था क्या था, x cube minus two x square minus x plus two equal to क्या होगा। इसमें हमने देखा था जो हमारा डिवाइजर था x plus one, x plus one और इस जो हमारा क्वेश्चन है इस दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, नहीं जिससे हम भाग दिए थे x प्लस वन से भाग दिए थे और हम किस में भाग दिए थे, हमारा क्वेश्चन क्या आया था भाग देने पर x प्लस वन को इसमें भाग दिए थे, तो इसमें भाग देने पर हमारा क्वेश्चन क्या आया था, क्वेश्चन आप देख लीजिए, तो x square minus three x plus two आया था। ये हमारा क्वाड्रेटिक क्वेश्चन है। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर को जिस तरह से क्वाड्रेटिक क्वेश्चन को सॉल्व किए थे जिस polynomial को, उसी तरह से इसका हम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो देखिए वेरी सिंपल है। और यहाँ पर हाँ देखिए डिवाइजर को ये क्वेश्चन से मल्टीप्लाई करते हैं और रिमाइंडर जोड़ देते हैं। अभी हमने देखा रिमाइंडर हमारा जीरो आया था, जीरो जोड़ने से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, सेम रहेगा, तो इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा आ जाता है, इसलिए मैंने ऐसा लिखा है। तो x प्लस वन मैंने ऐसे लिख कर छोड़ दिया। इसको अब हम फैक्टराइज करेंगे, इसको हम ब्रैकेट में लिख लेंगे। क्या करेंगे, x square minus three x है तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ वन है और यहाँ टू है, वन और टू का फैक्टर वन और टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा टू आएगा। टू का हम ऐसा फैक्टर करें, टू का हम ऐसा फैक्टर करते हैं तो वन इंटू टू है, नहीं यहाँ प्लस वन है यहाँ प्लस टू है, तो वन इंटू टू करते हैं तो टू आता है। टू का ऐसा फैक्टर करेंगे कि हमारा क्या आ जाए, फैक्टर को हम मतलब टू इसका ऐसा फैक्टर करिए कि वन इंटू टू होता है, और फैक्टर को क्या करने पर, यहाँ देखिए प्लस लिखा है, प्लस करने पर कितना होना चाहिए, माइनस थ्री एक्स होना चाहिए। तो यहाँ पर माइनस वन माइनस टू दोनों को प्लस कर दीजिए, माइनस वन माइनस टू हमारा माइनस थ्री हो जाता है। तो इस तरह से हम लिखेंगे x square minus two x और माइनस एक्स यहाँ पर प्लस टू, ये हमारा हुआ। इसको हम लिखेंगे एक्स प्लस वन और यहाँ पर हम कॉमन ले लेंगे, तो क्या कॉमन आएगा, एक्स इसमें दोनों में कॉमन आता है तो एक्स माइनस टू, और यहाँ फिर माइनस वन कॉमन लेंगे तो यहाँ भी एक्स माइनस टू ये हमारा होता है, क्योंकि माइनस वन इसमें कॉमन लीजिए तो माइनस वन को एक्स से करिए तो माइनस एक्स होगा, माइनस वन को माइनस टू से करिए तो प्लस टू हो जा रहा है, मतलब इसमें से हमारा माइनस वन कॉमन आ गया।
तो इसको हम लिख सकते हैं x प्लस वन एक ब्रैकेट में, और इसमें देखिए दोनों में x minus two x minus two दोनों में है तो x माइनस टू एक ब्रैकेट में हो जाएगा और दूसरे ब्रैकेट में x माइनस वन हो जाएगा। तो ये हमारा फैक्टर होगा जो कि थ्री फैक्टर्स हो गए इस polynomial के x cube minus two x square minus x minus two के हमको तीन फैक्टर मिला, x प्लस वन मिला, x माइनस टू मिला और x माइनस वन मिला। इसी तरह से हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड को। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा है x cube minus three x square minus nine x minus five. तो हम इसका भी कांस्टेंट टर्म देखते हैं माइनस फाइव है, तो माइनस फाइव का हम फैक्टर करेंगे तो क्या होता है, वन और फाइव दो ही फैक्टर होता है, तो प्लस माइनस वन एक होगा और एक प्लस माइनस फाइव होगा। तो हम लेते हैं, यदि इसको हम पहले लिख दें पी एक्स इक्वल टू हमारा क्या होगा, x cube minus three x square minus nine x minus five, ये हमारा हो गया। अब हम इसको बाई ट्रायल मेथड से हम लिखेंगे, by trial method, trial method. अब इसको हम एक्स इक्वल टू यदि वन मानते हैं, माइनस वन मान लेते हैं, तो इसको हम चेक करें, ये जीरो हो जाता है तो x equal to minus one, तो माइनस वन इधर आएगा तो एक्स प्लस वन इसका फैक्टर होगा। तो हम चेक करें, माइनस वन यहाँ लिखें, मतलब इस वाले इक्वेशन में हम वैल्यू पुट की एक्स या माइनस वन रख दिए तो सारा वैल्यू यहाँ पर जितना एक्स है सब जगह पर माइनस वन ही होगा। तो माइनस वन का क्यूब माइनस थ्री, फिर माइनस वन का स्क्वायर, फिर minus nine into minus one, फिर माइनस फाइव। अब यहाँ स्टूडेंट देखिए माइनस वन का क्यूब क्या होगा, minus one into minus one into minus one, तो minus one into minus one into minus one, तो माइनस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, और प्लस वन को फिर माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus minus one into one, तो माइनस वन आ जाएगा। इसका मतलब माइनस वन का क्यूब माइनस वन होता है। फिर यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होगा, प्लस वन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री, यहाँ माइनस नाइन को माइनस वन से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया और नाइन वन जा नाइन हो गई, यहाँ माइनस वन हुआ, माइनस फाइव हुआ। <clears throat> इसको हम सॉल्व करेंगे, माइनस वन और माइनस थ्री को प्लस करते हैं, सॉल्व करते हैं तो माइनस फोर हो जाता है, और नाइन और माइनस फाइव घटाते हैं इसको तो यहाँ भी हमारा प्लस फोर आता है, क्योंकि नाइन में से फोर फाइव घटाएंगे तो प्लस फोर है, क्योंकि नाइन वाला डिजिट हमारी बड़ी है। तो माइनस फोर और प्लस फोर इक्वल टू क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। तो इसको हम कह सकते हैं कि we can say, we can say that x equal to minus one, इसको हम ऐसे कहें x प्लस वन, क्योंकि x इधर आएगा, वन माइनस वन इधर है तो प्लस वन हो जाएगा। <clears throat> Is the, is the factor of, Is the factor of polynomial x cube minus three x square minus nine x minus five. इसका ये क्या है, फैक्टर है। अब इसको जब ये फैक्टर है तो इसको हम क्या करेंगे कि x minus x plus one से इसको हम डिवाइड करेंगे, तो जब फैक्टर रिमाइंडर थ्योरम से हम पीछे पढ़े हैं तो इसका रिमाइंडर जीरो आएगा और एक क्वोशेंट आएगा। तो जैसे हम पिछले क्वेश्चन में सॉल्व किए इसको हम करते हैं, तो x प्लस वन से इसको हमें डिवाइड करना है किसको, x cube minus three x square और minus nine x minus five को। तो इसको हम डिवाइड कर लें, x का टेबल एक्स क्यूब में एक्स स्क्वायर बार जाएगा, तो एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई किए तो एक्स क्यूब हो गया, एक्स स्क्वायर को प्लस वन से कर रहे हैं तो प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर उसी तरह करेंगे, यहाँ निशान बदलेगा सबका, ये प्लस है तो माइनस हो गया, ये भी प्लस है माइनस हो गया, ये कैंसिल हो गया। तो जब ये कैंसिल हो गया हमारा तो minus three x square minus x square मिला करके माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो गया, क्योंकि दोनों माइनस है तो माइनस होने पर दोनों जुड़ जाएगा। ये minus three x square minus one x square है, तो minus three x square minus one square दोनों मिलाकर माइनस फोर एक्स स्क्वायर हुआ था। अब हमारा ये बचा minus nine x minus five. अब x का टेबल हम कितनी बार पढ़ें, माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो जाए तो माइनस फोर बार पढ़ेंगे, क्या माइनस फोर एक्स बार पढ़ेंगे। तो माइनस फोर एक्स को यदि हम एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो रहा है। माइनस फोर एक्स को फिर प्लस वन करेंगे तो भी हमारा फोर एक्स होगा। इसको हम सॉल्व करेंगे, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो गया, कैंसिल हो गया। नाइन एक्स में से ये नाइन एक्स है, ये माइनस फोर एक्स है, तो मिलाकर थर्टीन एक्स हो जाएगा, वो भी माइनस में, और ये माइनस फाइव होगा। अब यहाँ भी हम टेबल पढ़ेंगे तो माइनस थर्टीन बार जाएगा, क्योंकि माइनस थर्टीन से जब एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थर्टीन एक्स हो जाता है। ये वाला टर्म हमें पहला वाला बराबर होना ज़रूरी है। माइनस थर्टीन को माइनस वन से करेंगे तो माइनस थर्टीन हो जाएगा। अब इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। हाँ, थोड़ा सा गलती हो गई, इसको ध्यान से देखेंगे। ये हमारा है, ये देखिए फोर एक्स को हम प्लस वन से करेंगे तो माइनस फोर एक्स होना चाहिए था। क्या था, माइनस फोर एक्स को प्लस वन से करेंगे तो माइनस और प्लस यहाँ होगा माइनस, तो जब ये माइनस हो जाएगा तो यह हमारा माइनस फोर एक्स होगा। अब ये तभी निशान इसको बदलेंगे तो यहाँ प्लस हो जाएगा, तो माइनस नाइन और प्लस फोर तो मिलाकर क्या होगा, माइनस फाइव। क्या हो जाएगा, माइनस फाइव हमारा, ये क्या हो जाएगा, ये माइनस फाइव एक्स हो जाएगा, क्योंकि ये माइनस नाइन है प्लस फोर है तो दोनों घटेगा, एक माइनस प्लस है, नाइन में से फोर माइनस करेंगे तो फाइव आता है। और यहाँ पर ध्यान देखिए ये माइनस वाला डिजिट बड़ा है इसलिए माइनस का निशान भी लगाएंगे, तो ये हमारा क्या हो गया, माइनस फाइव एक्स हो गया। माइनस फाइव है माइनस फाइव उतार ले, तो यहाँ पर अब हम कितनी बार ले जाएंगे, माइनस थर्टीन बार नहीं, ये माइनस फाइव बार जाएगा। तो माइनस लगा दिया मैंने, ये फाइव हो गया, तो माइनस फाइव बार टेबल पढ़ेंगे तो माइनस फाइव को एक्स से करेंगे तो माइनस फाइव एक्स होगा, ये हमारा माइनस फाइव एक्स हो गया। और माइनस फाइव को हम प्लस वन में करेंगे तो माइनस फाइव होगा।
ये भी हमारा माइनस फाइव होगा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, क्योंकि ये माइनस फाइव एक्स ये प्लस फाइव एक्स कैंसिल हो गया, ये माइनस फाइव ये प्लस फाइव कैंसिल हो गई, जीरो रिमाइंडर आ गया। तो इसका मतलब इसका इसका गुणा करके और ये जोड़ दें तो हमारा ये चीज़ आ जाता है। तो इसको हम लिखेंगे क्या, x cube minus three x square minus nine x minus five equal to क्या, इसका इसका मल्टीप्लाई नहीं एक्स प्लस वन का ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में x square minus four x minus five, इस दोनों को मल्टीप्लाई करें और ये रिमाइंडर जोड़ दें। रिमाइंडर जीरो जोड़ने से कोई मतलब नहीं है, इसको ऐसे भी रहने दे सकते हैं। अब इसका हम फैक्टर करेंगे एक्स प्लस वन, इसका हम फैक्टर करेंगे तो x इसका क्या है, यहाँ वन है कोएफिशिएंट, इसका कोएफिशिएंट माइनस फाइव है, कांस्टेंट टर्म माइनस फाइव है, तो वन और माइनस फाइव का मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस फाइव आएगा। तो माइनस फाइव का ऐसा फैक्टर करिए कि इसको माइनस करने पर माइनस फोर आ जाए। तो माइनस फाइव क्या होता है, वन इंटू फाइव, तो वन इंटू फाइव है तो वन इंटू फाइव को अब क्या कैसे सॉल्व करें, एक को माइनस फोर लाना है तो माइनस फाइव कर देंगे, इसे माइनस फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव आ भी जाएगा, और माइनस फाइव और प्लस वन सॉल्व करेंगे तो माइनस फोर आ भी जाएगा। तो ऐसे हम करेंगे x square minus x, one x है, वन को एक्स लिख दिए, नहीं वन एक्स और ये माइनस फाइव एक्स क्या हो गया, माइनस फाइव एक्स। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, इसे हम प्लस एक्स करेंगे, प्लस एक्स में से फाइव माइनस फाइव मैंने फाइव एक्स का माइनस करेंगे तो माइनस फोर एक्स आएगा। इस तरह से हमारा ये हो गया, ये हमारा कंप्लीट हुआ। अब इसमें हम कॉमन लेंगे तो क्या होगा, x प्लस वन एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में x कॉमन लीजिए तो x प्लस वन यहाँ हो जाएगा कि इसमें एक्स स्क्वायर प्लस एक्स में x कॉमन निकल गया तो यहाँ x बचा और यहाँ प्लस वन बचा। इसमें हम माइनस फाइव कॉमन लेते हैं तो यहाँ x यहाँ प्लस फाइव प्लस वन बचा, क्योंकि माइनस फाइव को एक्स से करेंगे मल्टीप्लाई तो माइनस फाइव एक्स होगा, माइनस फाइव को माइनस प्लस वन में मल्टीप्लाई तो माइनस फाइव होगा, तो मतलब इसको मल्टीप्लाई करने भी आना चाहिए, तो ये हमारा होगा। अब इसको हम लिखेंगे x प्लस वन एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में हम x plus one x plus one दोनों में था तो x प्लस वन एक बार और लिख लेंगे, और x एक्स माइनस फाइव जो कॉमन आया था ये हमारा है, यह कॉमन x आया था यहाँ माइनस फाइव, तो ये हो। इस तरह से हमारा ये फैक्टर कंप्लीट होता है।